BOL INDIA सच की आवाज, अब सच देखेगा इंडिया।
नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। आप सभी देख रहे हैं BOL INDIA और मैं एंकर मोनालिसा और आप सभी देख रहे हैं BOL INDIA फिर से और सच देखेगा इंडिया। तो मैं आज आई हूँ नागपुर शहर में और नागपुर शहर के आज बहुत ही खूबसूरत होटल तुली इंटरनेशनल, तो वहाँ पर जिस दिन से एक म्यूज़िक लॉन्च होने जा रही है और वहाँ पर शूटिंग भी शुरू होने वाली है। तो आज यहाँ पे एंटायर टीम हमारे साथ जुड़ी हुई है और हमारे साथ में खड़ी है और हमारी बहुत ही प्यारी सेलिब्रिटी आर्टिस्ट भी हमारे साथ हैं और उनका नाम तो आप सभी जानते ही हैं क्योंकि उनका नाम है गहना वशिष्ठ। उनकी तरह उनका नाम भी इतना प्यारा और इतना खूबसूरत है। तो आइए हम सभी उनसे एंटायर टीम से मिलते हैं। तो गहना जी, आपकी तरह आपका नाम इतना प्यारा है तो आप अपने नाम की लिए कुछ बातें ऐसी है जो बहुत ही प्यारी हो, बता सकती हैं?
देखिए, बॉलीवुड में हर वो चीज़ चमकती है जो चमकने के लिए बनी होती है और गहना बहुत ही चमकदार चीज़ है। हर आदमी की ख्वाहिश होती है कि उसकी ज़िंदगी में बहुत सारा गहना हो, तो मैं वाकई लोगों की वही ख्वाहिश बनना चाहती हूँ और मेरी आधी ख्वाहिश तो पूरी हो चुकी है और मैं चाहती हूँ मैं पूरे ब्रह्मांड, पूरे यूनिवर्स की ख्वाहिश बन जाऊँ। मैं उसी कोशिश में लगी हुई हूँ। आपके सामने मेरी खूबसूरती है और बस मैं यही कहना चाहूँगी।
वो तो आप हो ही मैम, और इतनी खूबसूरत अदाकारा हमारे बीच नागपुर शहर में शूटिंग के लिए आई है तो ये बहुत ही काबिल तारीफ़ बात है नागपुर शहर वालों के लिए। तो आइए हम चलते हैं यहाँ रोमी शर्मा जी, जो आर डी शर्मा के नाम से फेमस है और नागपुर के हैं, और नागपुर शहर के रोमी शर्मा जी से मैं ये पूछना चाहूँगी, आपने अपना शहर नागपुर शहर ही क्यों चुना शूटिंग के लिए?
आ, ये इसलिए चुना क्योंकि मेरी एंटायर टीम नागपुर शहर से है, आ, गहना वशिष्ठ जी को छोड़कर, और मैंने ये सोचा कि मेरे नागपुर शहर में भी आ, वो लोकेशंस या वो कॉस्ट्यूम्स या वो टैलेंट हर तरीके से, मैं नाम अब आपके सामने कितने लूँ, मतलब ये समझ लीजिए कि इस नागपुर शहर में भी वो चीज़ है, वो टैलेंट है, वो पॉजिटिविटी है कि मैं उस इंडस्ट्री तक लेकर जाऊँ। मुंबई में तो हर इंसान जाता है और वहाँ जाकर अपना टैलेंट दिखाता ही है, तो क्यों ना अपने शहर में वहाँ से एक अदाकारा को, जिसे आप सब जानते हैं, उन्हें हमने यहाँ बुलाया, इनवाइट किया और अपने बाकी के जितने भी क्रू मेंबर्स हैं, अपनी टीम है, अपने लोग हैं, यहाँ के टैलेंट हैं, उन्हें इनसे मिलवा और इनके माध्यम से हमारे टैलेंट को उस इंडस्ट्री तक हम और पूरे इंडिया लेवल तक लेकर जाएं, ये हमारी कोशिश है।
जी बहुत बहुत धन्यवाद। लेकिन मैं गहना मैम से एक सवाल ये करना चाहती हूँ, आप तो प्रॉपर मुंबई से अभी हैं और मुंबई आपका भी नेटिव प्लेस है और नेटिव प्लेस रहने के बावजूद और मुंबई को सपनों की नगरी कहा जाता है और हब है जहाँ पर हम शूटिंग करते हैं एंड ऑल चीज़ अवेलेबल हो जाती है। तो मैं ये पूछना चाहती हूँ कि आपको क्या वहाँ कोई ऑब्जेक्शन हो रही थी वहाँ शूटिंग के लिए, तो आपने नागपुर चूज़ किया?
आ, पहली बात तो मैं आपको बताऊं, जय महाराष्ट्र, ठीक है। दूसरी बात कि मैं इस सॉन्ग की प्रोड्यूसर या डायरेक्टर नहीं हूँ, तो जब मैं डायरेक्टर या प्रोड्यूसर नहीं हूँ तो मेरा हक ही नहीं है ये डिसाइड करने का कि कहाँ शूट होगा।
और जो चीज़ मेरा काम नहीं है वो मैं डिसाइड कर भी नहीं सकती। मैं यहाँ पे सिर्फ एज एन एक्ट्रेस आई हूँ। मुझे आरडी ने कॉल किया, मुझे सॉन्ग सुनाया, मुझे सॉन्ग पसंद आया और चूँकि आरडी का ये हब है जहाँ पे उसके लिए सारी चीज़ों का एक्सेस है और उसकी लाइफ का ना एक सबसे बड़ा ड्रीम है कि वो नागपुर के लोगों को बॉलीवुड तक पहुँचाए। देखो, लोग खुद जाते हैं, खुद स्ट्रगल करते हैं, कुछ वापस आ जाते हैं, कुछ बन जाते हैं, लेकिन उन्हें बढ़ाने के लिए कोई नहीं होता। अगर उन्हें कोई मिल जाए तो उनकी जो जर्नी बहुत आसान हो जाती है। कहते हैं ना, चलती हुई ट्रेन में बैठ जाओ तो आप ऑटोमेटिकली अपने टारगेट तक पहुंच जाते हो। तो वो जो चलती हुई ट्रेन है वो आरडी है। आरडी अपने नागपुर के टैलेंट को वहाँ लेके जा रहा है। उसे एक सही और एक अच्छी एक्ट्रेस की ज़रूरत थी, उसने मुझे कांटेक्ट किया, मुझे गाना पसंद आया और मैं यहाँ पे आ गई। दूसरी चीज़ मैं आपको बताऊँ, बॉम्बे यानी कि मुंबई, मुंबई मेरी कर्म भूमि है, जन्मभूमि नहीं है, मेरा नेटिव प्लेस नहीं है। लेकिन मैं अगर अपनी दुनिया में सबसे ज़्यादा किसी चीज़ से बहुत ज़्यादा प्यार करती हूँ तो वो महाराष्ट्र है, वो मुंबई है। क्योंकि आज मैं जो भी हूँ और जितना भी मेरे पास है वो सब कुछ मुझे मुंबई ने दिया है। तो मैं कहते हैं ना, तहे दिल शुक्रगुजार हूँ। और इस गाने के लिए मुझे आरडी ने बोला तो मैं यहाँ पे आके शूट कर रही हूँ।
जी, ये बात तो बहुत सही है कि मुंबई कर्मभूमि है और वहाँ पर काम की वजह से आपको फेमस मिला है। तो बात ये है कि आपने वहाँ काम किया है, अब यहाँ आपको आर डी शर्मा सर ने बुलाया है, लेकिन जैसी जिस तरह की कंट्रोवर्सी अभी चल रही है आपके बारे में हो रही है, तो एक मैं भी एक नारी हूँ, आप भी एक नारी हैं, तो कहीं ना कहीं अपने इमेज को बदलने की कोशिश आपने की है और, और क्या करना चाहती हैं आप?
आ, मैंने कोई कोशिश नहीं की क्योंकि मुझे ऐसा कहीं से भी नहीं लगता कि मेरी इमेज ख़राब है। लोगों का काम है कीचड़ उछालना, हाथी चलता है कुत्ते भौंकते हैं। अगर मुझे उनसे फ़र्क पड़ने लग जाएगा तो मैं कभी बड़ी नहीं बन पाऊँगी। मुझे जब भूख लगती है तो मुझे कोई खाना खिलाने नहीं आता। मैं जब बीमार पड़ती हूँ तो कोई मुझे पूछने नहीं आता कि मैं बीमार हूँ या मैं कैसी हूँ। जब लोग छोटे शहर से आते हैं तो हर आदमी कोशिश करता है कि उसे वापस भेज दिया जाए या उसे डराया जाता है। तो जब हम हर चीज़ खुद से करते हैं तो काम क्यों खुद से ना करें, खुद से क्यों ना चूज़ करें। और मुझसे ज़्यादा मेरा सच कोई नहीं जानता। मुझे पता है कि मैं गलत ना थी, ना मैं हूँ, ना मैं होंगी। अगर मैं गलत होती तो आज मैं बाहर नहीं होती। बिना किसी कांटेक्ट के मेरे फ़ोन सीज़ कर लिए गए थे। मैं घर वालों को, मैं लॉयर को नहीं जानती थी। ऑल ऑफ सडन एक बंदा आता है, मुझे बाहर निकालता है। मेरी 52 डेज़ में पहली बेल हो जाती है, सेकंड वाली बेल भी बहुत जल्दी हो जाती है क्योंकि मैं गलत नहीं थी। और मैं यही बात कहना चाहूँगी, चाहे वो पुलिस हो, चाहे वो लड़की हो या चाहे जो भी हो, अगर मैं गलत हूँ तो ऊपर वाला मुझे सज़ा दे, और अगर आप लोग गलत हो तो आपके पूरे ख़ानदान को गलत हो।
ये बात आपने बहुत खूब कही मैम, क्योंकि अगर आप दोषी हो तो आप खुद डरेंगी बाहर आने के लिए, लेकिन आप अगर सच अपने अंदर की सच को अगर बाहर ला रही हैं तो आप कहीं नहीं डरेंगी और आप अपने काम को फिर से दोबारा तिबारा आप करती जाएंगी और कोशिश रहेगी आपकी कि आप अपनी उस प्रगति पर पहुँचे, क्योंकि आप खुद सच्चाई के राह पे चल रही है। बहुत बहुत धन्यवाद। अभी आइए चलते हैं हमारे म्यूज़िक डायरेक्टर सर के साथ। और आपने क्या सोच के इस एल्बम का नाम जिस दिन से रखा है?
आर डी सर हमारे स्टूडियो में आए थे फर्स्ट टाइम। ऐसा नहीं कि मैंने कुछ सोच समझ के गाने, गाने का नाम रखा, हमारे लिरिक्स ही ऐसे कि उसका नाम हमने जिस दिन से रख दिए। तो मैंने काफ़ी गाने सुनाए थे आर डी सर को, दस से पंद्रह गाने सुनाए थे। आर डी सर ने उसमें से चार से पाँच गाने उन्होंने लिए और उन्हें जिस दिन से गाना बहुत पसंद आया, जिस दिन से वो टूट जाता हो, तो उन्होंने वो सिलेक्ट करके उन्होंने बोले कि नहीं ये अच्छे प्लेटफॉर्म पे हम लोग बनाएंगे और रिलीज़ करेंगे करके, इसलिए हमने वो गाने का टाइटल ही जिस दिन से रख दिए।
बहुत खूब और नाम बहुत ही प्यारा है जिस दिन से अभी अब देखने के बाद पता चलेगा जब लॉन्च हो जाएगी। तो बहुत बहुत शुक्रिया आपको नागपुर आने के लिए। अभी हम चलते हैं लीड एक्टर के साथ बातें करते हैं थोड़ी सी। तो सर आपको कैसा लग रहा है इस टीम के साथ जुड़ के और ये जिस दिन से मैं आपको लीड रोल मिला है तो कैसा लग रहा है, कैसा फील कर रहे हैं?
फिलहाल तो मैं बहुत ही ज़्यादा एक्साइटेड हूँ गहना मैम के साथ भी काम करने में और आरडी सर ने जो चांस दिया है वो मतलब बहुत बड़ा प्लेटफॉर्म मेरे लिए।
जी जी।
तो मैं तो फिलहाल बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हूँ, बस जल्दी से जल्दी शूट निपटाना चाहता हूँ बस, और कुछ नहीं।
वो तो सही है, लेकिन आ, कुछ आ, ऐसा कुछ ऐसा सोच हो कि आ, कैसे सक्सेस हो सकती है? मैंने आपको तो कुछ तो पता होगा, कुछ ऐसा जिसके बारे में कि हमें नहीं मालूम हो, कुछ ऐसा बताना चाहते हो?
नहीं मैम ऐसा तो कुछ भी नहीं है और वैसे सॉन्ग सॉन्ग देखी मतलब देख देखोगे ही आप सब लोग तो आप सभी को पता ही चल जाएगा। अभी बता के मतलब सीक्रेट खोलने में कुछ मतलब नहीं है ना उसका।
ओके जी, बहुत बहुत धन्यवाद। आइए हम चलते हैं हमारे सेकंड लीड एक्टर से बात करते हैं। आपका नाम सर?
हेमंत।
हाँ जी, तो आपको कैसा लग रहा है कि आप मतलब पहले भी काम कर चुके हैं रोमी सर के साथ जुड़ के, आपको कैसा फील हो रहा है?
मुझे बहुत खुशी हो रही है। एक्चुअली मेरा थर्ड सॉन्ग है। इनसे पहले मैंने दो सॉन्ग किए, जुदा तुझसे एंड दर्द से लिपटा हूँ।
हाँ जी।
ये मेरा थर्ड सॉन्ग है। पहले जो सॉन्ग्स थे वो सैड थे थोड़े, और ये जो सॉन्ग है वो पार्टी सॉन्ग है। So I am excited, something new, I am excited.
बहुत बहुत धन्यवाद। अभी आइए हम लास्ट में हम रोमी सर से थोड़ी सी गुफ्तगू कर ले, क्योंकि आप अपनी जो पर्सनालिटी आपकी है इतनी हैंडसम है, तो आप बता सकते हैं इसका राज क्या है?
नहीं, इसका राज बस आ, इसका राज क्या है कि बस अपने आप को फिट रखो, खुश रखो और दुनिया में बहुत सारी नेगेटिविटी है और ख़ुद के अंदर में वो नेगेटिविटी मत लाओ, पॉजिटिविटी लाओ। वो कोशिश करता हूँ, अच्छे लोगों के साथ रहो और ऑटोमेटिकली आप खुद खुश भी रहते हो और फिट भी रहते हो और बाकायदा मैं जैसा हूँ वैसा आपके सामने हूँ।
तो वो बात तो सही है, लेकिन एक बात लास्ट सवाल मैं पूछना चाहूँगी कि आप भी कहीं ना कहीं लोगों की नज़रों में मतलब कि नेगेटिव एंड पॉजिटिव वे में है, कुछ लोगों की नज़रों में नेगेटिव है, कुछ लोगों की नज़रों में पॉजिटिव है, जहाँ देखा जाए तो इस फील्ड में, तो आपको कैसा फील होता है कि अपनी नेगेटिव इमेज को मैं बदल लूँ कि नहीं बदलूँ, कैसा कि वैसा ही रहने दूँ, कैसा आपको कैसा लगता है?
हम्म। देखिए ऐसा है कि जो लोग मुझे गलत समझते हैं, ठीक है, वो खुद गलत होंगे, वो खुद गलत होंगे इसलिए मुझे गलत समझते हैं। अब मैं किसी को, मैंने कुछ गलत किया होगा या नहीं होगा, ये मुझसे ज़्यादा बेहतर और कोई नहीं जानता, ठीक है, या तो भगवान जानता है या मैं जानता हूँ। तो ऐसा है कि ना मुझे किसी को जस्टिफिकेशन देने की ज़रूरत है। पहले मुझे बहुत तकलीफ़ होती थी, मुझे बहुत बुरा लगता था, बहुत ही एकदम मैं नहीं बयां कर पाऊँगा मेरे अतीत में बीते हुए पल जो मुझसे मुझसे क्या हुआ था मेरे हाथों म, म, मुझे क्या क्या सहना पड़ा था। लेकिन धीरे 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 जब मैंने चीज़ें फ़ील की ना, जैसे आप गहना वशिष्ठ के बारे में चीज़ें हुई हैं, सुना है आप लोगों ने, तो वैसे ही सेम चीज़ें कुछ ना कुछ चीज़ें ऐसे हाथ से मेरे साथ भी हुए। लेकिन अब ऐसा है कि मुझे एक चीज़ आदत पड़ गई कि भैया ऐसा है कि दुनिया का काम है बोलना और हमारा काम है सुन के उसे निगलेक्ट करके आगे बढ़ना। तो मुझे, मैं वही कोशिश कर रहा हूँ कि अब मैं यूज़ टू हो चुका हूँ, मुझे बस मेरा काम करना है और मुझे आगे बढ़ना है।
जी बिल्कुल।
दुनिया जो बोलती है बोलती रहे, मुझे उससे फ़र्क नहीं पड़ता।
तो नागपुर की जनता के लिए आप क्या, जो हमारे नागपुर के एंटायर टीम को आपने लिया है, सिर्फ गहना वशिष्ठ मैम को छोड़ के, तो आप बहुत एक्साइटेड हैं कि हाँ अपने नागपुर को आप आगे बढ़ा रहे हैं, तो ये बहुत ही खुशी की बात है।
हम्म। हम्म। हम्म।
और इस तरह आप मतलब कि नागपुर को बहुत डेवलपमेंट दे रहे हैं कि इस फील्ड में, मीडिया फील्ड में, जैसे एक्टिंग फील्ड में, तो ये बहुत खुशी वाली बात है।
हाँ। हाँ।
तो नागपुर की जनता के लिए आप कुछ और बोलना चाहेंगे?
बस यही कहूँगा, अगर मुंबई को सपनों की नगरी कहा जाता है तो क्यों नहीं हमारा नागपुर भी सपनों की नगरी या माया नगरी क्यों नहीं बन सकता? तो हमारे शहर में भी वो टैलेंट है, यहाँ भी फिल्म इंडस्ट्री आ सकती है और आ ही रही है शायद। तो हमारे शहर में भी वो उभरते हुए कलाकार हैं, हर वो चीज़ है जो मुंबई में है, तो क्यों नहीं हम वो चीज़ को आगे बढ़ाएं, आगे लेकर आएँ और अपने शहर को, ये इस शहर को मुंबई वाले कहें कि नागपुर भी एक सपनों की नगरी है, क्यों नहीं कह सकते? तो वो कोशिश चल रही है।
जी बहुत बहुत धन्यवाद। आइए हम चलते हैं प्रोडक्शन हेड से बात करते हैं। अ, सर आप अ, रोमी शर्मा सर से कब से जुड़े हुए हैं?
मुझे रोमी जी से मुलाकात तो काफ़ी पहले हुई है मेरी बट उन्होंने मुझे आइडियाज़ बताया ये करना है वो करना है।
हम्म।
कैसे अपना नागपुर शहर में इवेंट्स और प्रोडक्शंस काफ़ी कम होते हैं।
जी जी।
तो पहले भी एक टाइम था यहाँ पे होते थे पर यही अपने जो पेंडेमिक चल रहा है उसके चक्कर में और कम हो गए।
हम्म
तो ऐसे लोग अगर आते हैं और ये सब चीज़ें होती हैं तो मेरे ख्याल से यहाँ के जो फ्रेशर्स हैं जो यहाँ पे लोग हैं उन्हें काम मिलता है।
हम्म। जी।
तो मेरे ख्याल से ऐसे इवेंट्स यहाँ पे होने चाहिए बार बार जिससे ऐसे लोगों को हमको अप्रिशिएट करना चाहिए और इनके लिए हमको बोलना चाहिए कि हाँ आप और जाओ और लोगों को ऐसे एल्बम्स बनाने के लिए लगाओ जिससे कई लोगों का घर चलता है। ये सिर्फ it's not about एक एल्बम है ये हिट होगा नहीं होगा, वो तो होना ही है, वो जो पार्ट जो बेटर है उसका तो होना ही है।
हम्म।
बट कई बार क्या होता है कि हम ये भूल जाते हैं कि उनसे कितने लोग जुड़े।
जी सर जी।
और जैसे हम एक हाईलाइट कर रहे हैं अपने हीरो हीरोइंस के लिए, हम लोग इनको टारगेट करते हैं, पर एक्चुअली देखा जाए उनके पीछे में बहुत बड़ी टीम होती है जिनकी बहुत मेहनत होती है। तो मैं यही चाहूँगा कि हाँ आगे रोमी जी के जैसे और भी लोग आएँ और अप्रिशिएट करके यहाँ पे काम और बढ़े अपना।
ये बात तो सही है कि एक वर्क के पीछे बहुत सारी लोगों की मतलब के साथ होता है क्योंकि एक टीम के सिवा कोई काम नहीं होता और आप इस टीम का संचालन कर रहे हैं।
बहुत मेहनत, कोई काम जी।
तो इसलिए आपको कैसा फील हो रहा है कि जो ये जो जिस दिन से लॉन्च हो गई अभी जैसे कि हमारे नागपुर शहर में ये होने जा रहा है शूट शूटिंग तो आपको क्या लग रहा है कि कितना सक्सेस होगा?
जी जी जी। जी। जी।
और जहाँ तक आपने कहा कि बहुत लोगों का घर चलता है, ये बात तो सही है, लेकिन कितना सक्सेसफुल हो सकता है आपके नज़रिए से आप बताइए।
राइट राइट। मैं ये समझता हूँ कि सक्सेस वो देखिए वो सारा क्राउड के ऊपर है, बिलोंग करता है। हम आउटपुट देते हैं, आप कुछ भी चीज़ बनाते हो आप अपनी तरफ से बेस्ट बनाते हो, आप आउटपुट देते हो। सबका नज़रिया अलग अलग है, आपकी भी सोच अलग है, मेरी भी सोच अलग है।